केंद्रीय रेल राज्य मंत्री मनोज सिन्हा Gazipur में बीजेपी की पदयात्रा के समापन कार्यक्रम में शामिल हुए, जहां उन्होंने राफेल पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद Rahul gandhi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कुछ लोग खुद को सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर मान रहे हैं, उनकी विरासत बोफोर्स और क्वात्रोची की है।
परिवार की मानसिकता का द्योतक है। सर्वोच्च न्यायालय से भी अपने को बड़े समझना, मैं समझता हूं कि वही लोग कर सकते हैं जिनका लोकतंत्र में कोई विश्वास नहीं है। जो तीन मुद्दे पीआईएल में उठाए गए थे, तीनों पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट राय दी है और मुझे लगता है कि जिनकी विरासत रही है बोफोर्स और क्वात्रोची की, वो इसी तरह की बात सोचते हैं।
मनोज सिन्हा ने साथ ही एनआरसी के मुद्दे पर भी विपक्ष को घेरते हुए कहा कि ऐसे लोगों को देश लोकसभा चुनाव में सबक सिखाएगा।
आप पिछले दिनों जो उनके स्टैंड रहे हैं उसका जरा मूल्यांकन करिए। जो लोग दूसरे देशों से आकर के इस देश के नागरिक बन गए हैं और जब एनआरसी की बात उठी तो कई जिम्मेदार पदों पर रहने वाले लोगों ने बयान दिया कि देश में बगावत हो जाएगी। तो अगर विदेशी आदमी आकर के भारत का नागरिक बनता है, इस पर भी हमारे देश के राजनेता इस तरह का बयान देते हैं, तो मैं समझता हूं कि ये राष्ट्रद्रोह है। आतंकवाद के मुद्दे पर भी पाकिस्तान का समर्थन करने वाले लोग इस देश की राजनीति में हैं और देश उन्हें जानता है और निश्चित रूप से लोकसभा चुनाव में सबक सिखाएगा।
राफेल पर जारी जुबानी जंग रुकने का नाम नहीं ले रही। एक ओर जहां बीजेपी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राहत की सांस ली है, तो वहीं कांग्रेस ने भी मुद्दे से पीछे हटने को तैयार नहीं। अब देखना यह होगा कि कांग्रेस मनोज सिन्हा के आरोपों पर क्या पलटवार करती है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Gazipur से अनिल कुमार की रिपोर्ट।